तो दोस्तों, मैं काफ़ी सालों से videos बना रहा हूँ और एक जो प्रॉब्लम मुझे हमेशा से आती है Background noise की। और आप भी videos बनाते होगे या videos बनाओगे ना तो आपको ये प्रॉब्लम हमेशा आएगी, चाहे आप किसी भी फील्ड की वीडियो बनाओ। लेकिन मैं आपके लिए पांच ऐसे टूल्स लेकर आया हूँ जिससे आपकी ये प्रॉब्लम इतनी दूर भाग जाएगी जैसे जब गांगुली दादा छक्का मारते थे तो बॉल दूर भागती थी।
वीडियो देखने से पहले मेरी बात सुन लो। मुझे पता है कब से आप जानना चाहते हो कि classplus करता क्या है। अभी बताता हूँ। Classplus is an ed tech B to B company जो आपको अपनी पर्सनल ब्रांडेड ऐप बनाकर देता है, जिस पर आप लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस या फिर टेस्ट भी ले सकते हो। बेसिकली आपकी टीचिंग और आसान बनाता है classplus. अब देर किस बात के, डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में हमने लिंक दिया है जहां से आप classplus के बनाए हुए ऐप का डेमो ले सकते हो। अब जल्दी जाओ, वीडियो देखो।
तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं Adobe Podcast, जिसको यूज करके हम Background noise रिमूव कर लेंगे। देखिए कैसे कर सकते हैं उसे यूज। सबसे पहले मैं स्क्रीन को रिकॉर्डिंग पे लगा देता हूं ताकि हमारे एडिटर साहब को काफ़ी आसानी हो जाएगी। ठीक है, आप देख सकते हो कि मैंने ऑलरेडी Adobe Podcast का जो पेज है वो खोल रखा है। इसका वेब लिंक क्या है, podcast dot adobe dot com. ठीक है, ये आप यहाँ से देख सकते हो उसकी स्पेलिंग। जैसे आप अब इस पे आते हो, राइट साइड पे साइन इन का ऑप्शन है, क्योंकि हम इस पे पहली बार आ रहे हैं तो we have to sign in, we have to create a new user here. Continue with Google में मैंने क्लिक किया है, फिर उसके बाद अपनी कोई भी जीमेल की आईडी को यूज़ करके आप इसको साइन अप कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपकी बेसिक डिटेल्स ऑलरेडी नज़र आ रही है। कंट्री ये इंडिया ऑलरेडी सेलेक्ट कर रहा है। आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये हो गया। ठीक है, यहाँ पे हम आ गए हैं। ये आपको वेबसाइट इस तरीके से नजर आएगी। क्विक टूल्स में जाके एनहांस स्पीच पे मैं जाऊंगा। इसमें मैं अपना जो टेस्ट वीडियो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। तो अब आप देख सकते हो स्क्रीन के अंदर कि यहाँ पे ऑडियो Adobe Podcast पर जो इनपुट फाइल्स ये लेता है ना, वो सिर्फ ऑडियो फाइल्स लेता है। और हमने जो वीडियो रिकॉर्ड करी, क्योंकि आप भी आ, मेरे को लगता है कि वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको यूज़ करने के लिए ऑडियो फाइल को वीडियो से अलग करना पड़ेगा। और वो हम कैसे करेंगे, वो भी हम गूगल से कोई टूल निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मैं जा रहा हूँ एक दूसरे स्क्रीन पर और लिख रहा हूँ सेपरेट ऑडियो फ्रॉम वीडियो। ठीक है, अब मैं यहाँ से कोई लिंक जो कि मुझे लग रहा है कि शायद थोड़ा जाना पहचाना है, मैं उसको यूज़ करके ये काम कर लेता हूँ। चूज़ कर लेते हैं फाइल, डेस्कटॉप पे मैंने सेव किया हुआ है test, save as M P three, duration from the start to the end, ये मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये हो रहा है।
ऑल राइट, ये कंप्लीट हो चुका है और डाउनलोड नाउ पे आप क्लिक करके, ये कौन सी वेबसाइट है, ऑनलाइन कन्वर्टर डॉट कॉम। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने गूगल किया, उसके बाद जो रिजल्ट्स आए उसमें मुझे लगा कि जिस पे काम बन जाएगा उसे मैंने क्लिक कर लिया। आप भी इस पे कर सकते हो। आई थिंक ये डाउनलोड हो गया है। ऑसम। इसको अगर हम देखें तो इसको भी आप देख सकते हो कि
रोलिंग।
ठीक है, भरी दोपहर की बात की गई है यहाँ पे। हम इसको यहाँ पे जाके अपलोड कर देते हैं। डाउनलोड्स में गया, टेस्ट वीडियो, ऑसम। तो ये हमारा आउटपुट निकल कर आ चुका है, आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। अरे वाह, ये भी बहुत जल्दी डाउनलोड हो गया है। आप इसे प्ले कर सकते हो।
रोलिंग। भरी दोपहर, तेज धूप और इतना सारा Background noise, और उसके बीच मैं और मेरे कैमरा पर्सन शोभित खड़े हैं बीच में आपको दिखाने के लिए कि कैसे ये noise आपकी वीडियो को गंदा कर देती।
देखो, ये थी बिना Background noise के। मैं Background noise के साथ सुनाता हूं आपको।
भरी दोपहर, तेज धूप और इतना सारा Background noise.
बस इसी ऑडियो को जो अब Background noise के बिना है, आपको इसको एडिटर को यूज करके दोबारा से अपनी वीडियो के साथ जोड़ देना है और आपकी वीडियो फाइनली अच्छी ऑडियो के साथ तैयार हो जाएगी। तो अब हम चलते हैं अपने दूसरे सॉल्यूशन के पास। दोस्तों, अब हम आते हैं अपने अगले सॉल्यूशन के पास जिसका नाम है Eraser.dwave। अब आप इसका एड्रेस देख सकते हो, आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा, ये इसका एड्रेस है। इसकी स्पेलिंग अच्छे से नोट कर लीजिएगा ताकि आपके भी काम आ सके। ठीक है, अब आपको क्या करना है, वही काम करना है जो पहले किया था, लॉगिन करना है। अब लॉगिन करना है मतलब साइन इन करना है। ठीक है, हम इससे लॉगिन विद गूगल कर देते हैं और अपनी जीमेल, कोई भी जीमेल आईडी को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे अपनी कोई भी जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे हम कोई भी फाइल को अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए मैं अपनी ओरिजिनल फाइल जो कि हमारी वीडियो थी उसे डाल रहा हूँ। आप इसको मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हो, इसको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर भी यूज़ कर सकते हो। ये अपलोड हो रहा है, आप देख सकते हो राइट कॉर्नर में।
तो आप देख सकते हो कि हमारी वीडियो अपलोड हो चुकी है। अब आप इसको जाके अपने हिसाब से क्लियर कर सकते हो। ये देखिए, इस वेबसाइट पर आप अपनी ऑडियो अपलोड करने के बाद कुछ ऐसी स्क्रीन देखोगे। इसका क्या मतलब है कि ये अभी ओरिजिनल लिखा है तो मतलब ओरिजिनल वॉइस है,
रोलिंग.
ठीक है। अब इसको आपको थोड़ा सा और क्लियर करना है तो आप क्लैरिटी पर क्लिक करते हो। तो इसमें अगर आप नीचे देखो तो जो वोकल है, यानी कि जिस तरह से मैं बात कर रहा हूं वो 80% आ रहा है और जो पीछे का बैकग्राउंड है वो 20% आ रहा है।
धूप और इतना सारा Background noise और उसके बीच
देखा? अब अगर इसमें आपको कुछ नेचर की आवाजें डालनी है तो नेचर पे क्लिक करते ही वो झरने और थोड़ी सी पथ,
मैं और मेरे कैमरा पर्सन शोभित खड़े हैं बीच में आपको दिखाने के लिए कि कैसे ये noise आपकी वीडियो
ठीक है। अब back to origin, original voice को सुनते हैं दोबारा से,
कर देती है। रोलिंग। भरी दोपहर
क्लैरिटी को सुनते हैं।
तेज धूप और इतना सारा Background noise
इसके कंपैरिजन से आप सोच सकते हो कि इस सॉफ्टवेयर ने, इस वेबसाइट ने कितने आसानी से इसे क्लियर कर दिया। अगर आपको सिर्फ ओनली वोकल चाहिए, कोई बैकग्राउंड वॉइस नहीं चाहिए, उसका भी ऑप्शन इसके अंदर है जो कि इस पे क्लिक करके आता है,
और उसके बीच मैं और मेरे कैमरा पर्सन शोभित खड़े हैं बीच में आपको दिखाने के लिए कि कैसे ये noise आपकी वीडियो को
ठीक है। बस इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आप इसे अपनी वीडियो में लगा सकते हो। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सॉल्यूशन के पास। तो दोस्तों अब हम आते हैं अपने अगले सॉल्यूशन पे जिसका नाम है Noise Reducer. इसकी वेबसाइट है मीडिया डॉट आई ओ और सॉफ्टवेयर का नाम दोबारा से बोल रहा हूं Noise Reducer. ये देखो, आप यहाँ पे अपना जीमेल अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हो राइट साइड से, and I will do that only. और ये सिलेक्ट करने के बाद ठीक है, गेट स्टार्टेड फॉर फ्री। इसमें फिर अपनी वीडियो अपलोड कर देंगे जो कि टेस्ट वीडियो मैंने यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है। ये टेस्ट वीडियो है।
रोलिंग। भरी दोपहर।
ये ओरिजिनल वॉइस में सुन सकते हो कि काफ़ी जो है शोर है थोड़ा सा। अब इसको अगर हमें स्पीच एनहांस करनी है, ओए <laughs> ठीक है, मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ डी noise करने के लिए, यूज noise नाउ।
Are you and your son pretty close?
ठीक है, अब सुनते हैं इसका रिजल्ट कैसा होगा।
ये हो चुका है, प्रोसेस कर रहा है और ये प्रोसेस भी हो चुका है। अब हम रिजल्ट भी सुन लेते हैं।
रोलिंग। भरी दोपहर, तेज धूप और इतना सारा Background noise, और उसके बीच मैं और मेरे कैमरा पर्सन शोभित
इसका रिजल्ट देखिए अच्छा है, बट अगर हम पहले दो जो हमने किए यानी कि Adobe Podcast और दूसरे सॉफ्टवेयर जो हमने यूज़ किया था उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, दोबारा से ले लूँगा, ये लाइन है। देखिए
खड़े हैं बीच में आपको दिखाने के लिए कैसे ये noise.
देखिए दोस्तों, इसका, इसका भी अगर देखा जाए कि noise रिमूवल अच्छा है, बट अगर हम देखें कि Adobe Podcast का और dwave Eraser का देखा जाए, कंपैरिजन में देखा जाए तो उन दोनों का काफ़ी बेटर था इससे, और मैं सबसे जो ज़्यादा बढ़िया लगा है वो मुझे Adobe Podcast ही लगा है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सॉल्यूशन पे। अब हम नेक्स्ट सॉल्यूशन पे आ गए हैं जिसका नाम है kapwing। आप स्पेलिंग यहाँ से देख सकते हो K A P W I N G। इसमें सबसे पहले हम साइन अप करेंगे सिमिलर तरीके से, राइट हैंड पे जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करके ये हमने कर दिया, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे अपनी कुछ नॉर्मल सी इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं। यहाँ पे हम क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे। उसके बाद हम सबसे पहले अपनी वीडियो अपलोड यहाँ पे कर देते हैं जो मैंने डेस्कटॉप पे रखी हुई है, ठीक है। तो ये जैसी हमारी इस सॉफ्टवेयर के अंदर, इस वेबसाइट के अंदर वीडियो अपलोड हो जाएगी, क्या करना है, इस पे क्लिक करना है, यहाँ पे राइट साइड पे एडिट ऑप्शन पर क्लिक करना है और नीचे जाकर क्लीन ऑडियो पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे। This might take a few minutes, तो हम वेट कर सकते हैं। देखिए ये हो चुका है। अब हम इसके आउटपुट को सुन लेते हैं।
और मेरे कैमरा पर्सन शोभित खड़े हैं बीच में आपको दिखाने के लिए कि कैसे ये noise आप।
अरे वाह, मतलब अगर आप इसका आउटपुट देखो तो मैं कहूंगा कि it is as good as जो हमने Adobe Podcast में सुना था, उतना ही अच्छा आउटपुट है। लेकिन और, और तो और यहाँ पे आप इसको ऑडियो को डिटैच भी करके उस पर अलग से काम भी कर सकते हो। अब इसको आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। अब मैं एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूँ कि ये वाला जो के ए kapwing जिसे कह रहे हैं यहाँ पे, ये एक्चुअली पेड है।
और ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, आप सोच रहे होगे कि यार हम तो फ्री जानना चाहते थे, तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये वाला जो kapwing है ना बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी क्वालिटी है, इसलिए आप इसके बारे में सोच सकते हो। चलिए अब हम चलते हैं अपने दूसरे सॉल्यूशन के पास। तो दोस्तों जो अगला सॉल्यूशन है हमारा Background noise रिमूवल के लिए, उसका नाम है Audo। मतलब इसको शायद आप किसी और तरीके से भी प्रोनाउंस कर सकते हो। इसकी स्पेलिंग और इसका वेब एड्रेस यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, सबसे पहले हम इस वेबसाइट पे आएंगे, उसके बाद हम डेमो पे क्लिक करेंगे। डेमो पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे एक फाइल अपलोड करेंगे जो कि हमने डेस्कटॉप पे रखी हुई है। किस नाम से? टेस्ट वीडियो के नाम से। ये अपलोड हो जाएगी। ये अभी हम डेमो, इस, इस सॉफ्टवेयर का डेमो यूज कर रहे हैं। आप इसके पेड वर्जन्स भी ले सकते हो, उनके अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा मैं अभी आपको बताता हूँ। और उससे पहले हम इसका डेमो ऑडियो सुन लेते हैं। तो दोस्तों हमारा इनपुट फाइल अपलोड हो रहा है, आप इसमें देख सकते हो इसका प्रोसेस साथ-साथ चल रहा है यहाँ पे। ठीक है, ये अब noise को रिमूव कर रहा है। ठीक है, अब आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो इस तरीके से।
रोलिंग।
ये देखिए,
भरी दोपहर, तेज धूप और इतना सारा Background noise, और उसके बीच मैं।
आप देख सकते हो, आप सुन, सुन सकते हो कि इसमें काफ़ी हद तक Background noise रिमूव हो चुका है और वॉइस जो है काफ़ी क्लियर है। देखिए आप इसे डाउनलोड कर सकते हो इस तरीके से। यहाँ पे आप तीन डॉट्स देख सकते हो, इसमें यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड हो गया। अब Audo में मैं आपको बता रहा था कि हमने अभी डेमो पे क्लिक करके गए थे और यहाँ पे जो हमने noise रिमूवल किया वो डेमो वर्जन में किया। अगर आप इसके पेड वर्जन खरीदना चाहते हो तो इसकी प्राइसिंग पे जाओ। देखिए अब हम इसकी प्राइसिंग देख सकते हैं। प्राइसिंग आप देखिए, सबसे पहला स्टार्टअप पैक है जो कि फ्री है, उसके अंदर आपको क्या मिलता है, 20 मिनट्स ऑफ ऑडियो एनहांसमेंट। जैसे अभी हमने करीब डेढ़ मिनट की वीडियो को ऑडियो का ऑडियो एनहांस किया, वो 20 मिनट तक ही अवेलेबल है फ्री वाले पैक में। अब दूसरा पैकेज जो है वो है creator पैकेज, जो बारह डॉलर पर महीने का पड़ेगा आपको। उसके अंदर आप 600 minutes of audio enhancement per month कर सकते हो। ठीक है, अब हम आते हैं तीसरे प्लान पर जिसका नाम है पे एज यू गो। देखिए आपने स्टार्टर पैक देखा, creator पैक देखा, अब है ये पे एज यू गो। ये मतलब एक प्रीपेड रिचार्ज की तरह है। इसमें आपको बीस डॉलर के अंदर 600 एडिशनल मिनट्स मिलेंगे ऑन टॉप ऑफ स्टार्टर और creator. आपके पास दोनों में से कोई भी पैक है, उसमें आप बीस डॉलर का एक क्या बोलते हैं एड ऑन पैकेज डलवाते हो तो आपको 600 मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे on top of these two.
तो दोस्तों, हमने पांच तरीके के सॉल्यूशंस ट्राई किए Background noise रिमूव करने के लिए, जिसके लिए मैं अपनी रैंकिंग अगर बताऊं तो पांचवें नंबर पे मैं आपको कहूंगा कि noise reducer dot media dot I O है, जिसमें media dot I O is the website and noise reducer is the software name. उसके ऊपर मैं कहूंगा कि आप कह सकते हो कि Audo चौथे नंबर पे होगा, थर्ड नंबर पे मैं कहूंगा कि Eraser.dwave, और उसके बाद दूसरे नंबर पे मैं आपको कहूंगा kapwing, और kapwing और उससे सबसे पहले नंबर पे जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसका नाम है Adobe Podcast। Adobe Podcast और kapwing में मैंने रैंकिंग इसलिए इस तरह रखी है क्योंकि kapwing जो है पेड है, मुझे आउटपुट में दोनों में कोई फर्क नहीं लगा। It's just that audio podcast, Adobe podcast मुझे फ्री uh, मिल रहा है और अच्छा आउटपुट उसमें मिल रहा है, इसलिए मैं उसके साथ नंबर वन पे जा रहा हूँ। आप भी ये रैंकिंग अपने आप भी डिसाइड कर सकते हो अपने लिए। अब इन सभी सॉफ्टवेयर्स के लिए, इन सभी वेबसाइट्स के लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, पिन कमेंट में डाल देंगे, आप खुद भी ट्राई करिए। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ। हम लौटेंगे एक नई वीडियो के साथ। आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे हमारे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब बटन दबाए बिना मत जाना और बेल आइकन बिल्कुल दबाना ताकि कोई अपडेट मिस मत करो। बस बाकी सब तो फर्स्ट क्लास है। मैं आपसे विदा लेता हूँ।